समस्कार दोस्तों आज हम बात करेंगे गोवा के बारे में गोवा बहुत ही खुपसूरत समुद्र की नारों से घिरा हुआ राज है यहां की प्राकर्तिक सुन्दर्ता पर्यटकों को आने के लिए मजबूर कर देती है समुद्र के खारे पानी में नहाने का अपना ही मज़ा ह होता है अगर आप एक बार गोवा जाते हैं तो आपका दिल करेगा बार बार जाने के लिए यहां की खुपसूरती बहुत ही निराली है नमबर वन गोवा छेत्रफल के हिसाब से भारत का सबसे छोटा राज है गोवा की राजधानी पढ़जी है नमबर टू गोवा का समु संदर के किनारों पर गोवा बसा हुआ है और इसी वज़ा से पूरी दुनिया में मशूर है छोटे बड़े 40 समुद्र तट गोवा में इस्थित हैं नमबर फूर गोवा का मुख्य उद्योग पर्यटन है यहां पर सबसे दादा भीड गर्मी की दिनों में होती है वर्षा भी घूमने के लिए स्कूटर ही चुनते हैं या सस्ता और आराम दायक भी होता है नमब सेक्स आप गोवा में छुट्टी बिताने कभी भी जा सकते हैं गोवा में पीक सीजन अक्टूबर से जनवरी तक का होता है इस दौरान यहां बहुत भीड रहती है मुख्य रूप से न्यू यर के समय आम इंसान से लेकर सेलिबरेटी हर को यहां जाना चाता है न्यू यर सेलिबरेट करने के लिए न्यू यर के शाम यहां का महोल देखने लायक होता है यहां का न्यू यर पूरी दुनिया में फेमस है इस पीक सीजन में यहां के रेट्स आसमान छूने लग पांसून सीजन में यहां a special discount भी रहता है जिसे उची दाम में आप को गोवा की मज़े मल सकते हैं दोस्तों यहां का एक बहुत ही famous बीच है जिस बीच का नाम है अंजुना बीच यहां नार्थ गोवा में इस्धित है यहां हर बुद्धवार फ्ली मार्किट लगता है यहां लोग बहुत ही अधिक मात्रा में आते हैं और शॉपिंग का मजा लेते हैं इस बीच में हमेशा लोगों की भीट रहती है क्योंकि सबसे जादा फेमस बीच गोवा का ये माना जाता है अगर आप भी अंजुना नहीं गए हो जो कि गोवा के न काल गुंते बीच यहां खत्म होता है वहां से बागा बीच शुरू होता है दोनों कहां से कहां तक हैं यह समझ पाना हमारे लिए काफी ज़्यादा मुश्किल है बागा बीच काल गुंते बीच से ज़्यादा डेवलप है और यहां भीड भी कम नहीं होती है यहां आप लो आपको इस बीच में देखने को मिल जाएगा लेकिन ये बात आप ध्यान में रखिएगा कि ये बीच किसी भी सीजन में खाली नहीं रहता है क्योंकि बहुत जादा भीड रहती है इस सीजन में चाहे जिस भी सीजन में चले जाओगे आपको यहाँ पे भीड कम नहीं मिलेगी तो सोच समझ के जाईएगा अगर आप बांगा और काल गुंते बीच जाना चाहते हैं तो दोस्तों आपको कैसा लगा हमारा ये वीडियो आप वीडियो पे कॉमेंट करके जरूर बताईएगा अगर आपको गुवा का पाल्ट टू चाहिए तो वीडियो पे तुरंट कॉमेंट कर दीजे मैं पाल्ट टू तुरंट बनाऊंगा अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सुपली चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकान जरूर दबाले वीडियो को देखने के लिए आप सबका शुक्रिया टेक केर बाई बाई